हेलो फ्रेंट्स बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका हमारे यूट्यूब चैनल इसके प्लानेट वाया में तो जैसा कि आपने थम्नेल में देखिए लागो कि आज के वीडियो में कुछ ट्रीक की बाते आने वाली है तो आज हम कुछ बताने वाले आपको ट्रीक कि अग्याइब तो फ्रेंड्स आईए हम देखते हैं यहां पर यहां पर यह पाज मतलब ट्रिक्स दिखे हुए हैं वह में ट्रीक आडिया करके लिए वह सम्पोर्टेंट सौट कर ट्रिक क्लास नाइंथ के लिए और क्लास टेंथ के लिए आपको आगे भी आपको सकता ऐस पड़ती रहेगी किसी कोस्टन में आपको इस इस खासकर के यह कंपेटिशन में के कॉश्चन में आते हैं कि लागता रहा तक की पराउचा की प्राकृत्त सग्ख्या का योग फुर्पल बता है तो आप बार बार उसको जोड़िएगा 1000 फ़लेंग 2216 फरी टोगा 6 610 सी अ आप 10 तक चालते हैं लेकिन एक ट्रीक के साहिदा से आप इसको बहुत ही असानी से निकाल सकते हैं क्योंकि पहला ट्रीक यहां देखी लिखा हुआ है लगतार N तक की प्राकिर्ट संख्याओं का योग फल क्या होता है n into n plus 1 by 2 अब पूछ रहा लगातार E अगर आपको कौशन में देज्टा लगातार दस तक के प्राकिर्ट संख्या का लगातार लेजे 10 तक प्राकिर्ट संख्या क्या होती है समाने रूप से किसी वस्तू को गिने जाने वाले संख्या को है किसी वस्तू को हम गिनते हैं तो कहां से गिनते हैं एक से गिनते हैं कोई वस्तू रखे हुई आथे हます दो तीन चार पांच मतलब एक सच्छों घना जाती संख्या उसको कहते है uneLY romance schance go in get to a क्यों किस्वी ए स्वह कहा नगने पुर्मौला को समझ लेते हैं आपको जूरिए दो कितना आएगा expensive 65 75 अगर आमकोटना 10 नीण आनवे तक रहा है देता है तो अगर आमको 10 तक पूछा था तो यह हमारा एन को गया कितना 10 मतलब कितने तक पूच रहा है मतलब कितने तक फीर संख्या उसी को करते है and तो इसका अगर हम फरमुल अब्छा मतलब फरमुला क्या है अगर हम को निकालना है लगातार क् 105 व्यम 긍 संख्या कि मैं सब कर सम्य करना है कितने तक का हम planta है 10 तक का तो n की जगाँ पर हम 10 रख देंगे मतलब 10 इंटू 10 प्लस 1 बट्टा 2 अब देखिए 10 और 10 और एक कितना हो जागा है 11 मतलब 10 को 11 से गुना करके 2 से भाग दे देंगे 10 को 11 से गुना करने तो होगा 110 होगा बट्टा 2 एंसिल करके हमारा 55 दिखें एंसर कितनी असानी से आ गया आपको इतना जोरने के आप सकता भी नहीं है 55 के वेशी तरह से हमको अगर दे देता दो इसको कट देंगे तो यह कितना मद्द बेकाट गया 50 ठीक है इतने किस गुना करके कितना हो अब नो पचे 45 के पांच हाथ में चार नो पचे 45 चार उनचास जीरो मतलब उन्चास पतास देखे कितने असानी से हमारा स्लूशन आ गया गुना को एक बढ़ा और देख लेते हैं कि यह सही है यह गलत है नौपसे पैंतालिस मतलब इसको जो है एक जीरो है एक जीरो का आप साइड में रख लिजिए इसको भी असानी से गुना कर सकते हैं अगर किसी एक अंक है यहां पर तो पांच नमा 45, 45 का पांच हात में कितना बच गे चार और फिर पांच को इस दूना के जीरो तो उसको जीरो जहां पर था बस लास्ट में उसा भी बढ़ा देना है हमारा गुना करके आगया उतना आप जोडते दिए एक से लेकर 95 तक का उ सब्सक्राइब करते हैं कि तीन से लेकर तीन से लेकर कितना होगा कभी-कभी कुछ लोग होते हैं से जो इसा-इस पूस्ट देते हैं तो आइसा बता सकते हैं मौखे गुरूप से भी बता सकते हैं जोरके सीधा या फिर घुना करके कॉपी पर यक्ठागेश पर बता सकते हैं तो इस तरह के कोशना कर जाएसे पानल मान लीजे आप तीन का पहारा पढ़े तीन का तीन होता है तीन दुनिछो तीन तीन नौ तीन चोग बारा तीन पचे 15, 36, 28, 37, 38, 24, 37, 27, 37, 30 है अब फ्रेंड्स का पहारा परैंगे उसको यहां पर एके मतलब वो सका मतलब हुआ एक ही जगह पर मतलब क्या रखना है कि जिस चीज कहां कर पहारा पढ़ेंगे वो होगा एक है और जहां तक है एक जहां पर मतलब क्या पढ़ेंगे वह होगा हमारा एन और उसके वाद बैल्यू पुट कर देना हमको पूरा का योगफल निकल जागा देख लिजिए हम इसके कितना असानी से फ़र्मूल निकल दे पहारा किसी का पढ़े तीन का तीन रख देंगे फिर गुना में है एन कहां तक पढ़े 10 तक पढ अब इसमें भी एक प्लास्ट में जीरो बचा हुआ है तो जीरो का आप चांट लेजिए अलग एक गाड़ा को तीन सो गुना की जित कितना हो जागा एक गड़ा थियत नहीं तीस और एक जीरो का रख लिजिए बट्टा दो कर लिजिए इसको कैंसिल करके कितना जागा दो एक आई दो बच गया एक दो चक बारा दो पंचे दस हमारा योग फालाइगा 165 तो इसी तरह से आप दो का पहारा जाए तीन का पहारा का पहारा का निकलना तो हम चार का पहारा पर रहे हैं अगर हमको 10 तक परना है तो 10 से गुना कर देंगे इंटू 10 पलस वन कर देंगे और बत्टबेयों 2 कर देंगे 10 को 4 सो गुझा करेंगे तो कितना होगा 40-60 कना हो जाए 1 गैस्ट दो हो 44 और एक जिरो हटाई तो बत्टब दू मतलब हमारा एंसर हाज़ागा 220 2220 अगर हम 420 तक पठते हैं तो उसका योगफल होता है 220 अगर 320 तक परते हैं उसका टॉटल योगफल होता है तो सब्सुद्ट परowej जालते हैं तुरिक चलते हैं तीसरी समध्य करते में तुसरी को भी बहुत आचाने हैं तक की संख्या मतलब अगर हमको कहता है कि 12 तक की संख्या का योगफल बते हैं कोई कह देता है 50 तक की संख्या का योगफल बते हैं लेकिन कोई यह नहीं कह सकता कि 43 तक की संख्या का बते हैं को 43 संख्या नहीं है वह एक भी संख्या को दो से पूर्णता विवाजित नहीं हो परस्रарт आब लुए छाण्खियाों को से ऐगा 30 तक कि समसंख्या का योगफर बते तौ्डर से नौवित सब्सक्राइब कौन कौन सी होगी एक तो 2 होगी उसके बाद 4 होगी 6 होगी 8 10 12 14 16 18 अफिट 20 इस सब को जोड़ने में सब आपको हाट लगता होगा क्योंकि जोड़ ये 20 में अठर जोड़ने अर्कितना रहा है 110 लेकिन इसको ट्रीक पे ले जाना होगा मतलब ये तो 20 तक था तो हम लोग आसा सब्सक्राइब कर सकते हैं कितना से 22 से और 4 से भाग देंगे यहां सीधे हम चार से इसको पांच मर्दव कैंसल कर सकते हैं तो बाइस पंचे कितना आ जाता है 110 देखिए लेकिन अगर इस तरह से जोड़ते हैं तो बहुत लंबा होता है तो आपको समझ में आ गया किसलिए है किसी भी कुश्चन को असानी से सॉल्ट करने के लिए तो इस टाइप को किसी भी चीज में आ सकता है तो 910 की मैथ में ही आपको एक्सरसाइज में मिल जाए इसा कहीं प अब लगातार एन तक की लगातार सम संख्याओं का योगफल निकाले थे तो अब हमको देखना एन तक की लगातार विशम संख्याओं का योगफल तो आपको सम संख्या में पूछा आपको 20 तक एक सो तक पचास तक लेकिन विशम संख्या वाला में आपको पूछेगा 93 43 19 17 अने सम्खेया быть किसी भी निकानना क्लiden 17 कि क्या कोन कौन सा GIRऄका यह चार नामर को टनी का सलूशन मतलब उसका प्रोव करने कैं और सही है या गलत तो सम्घह आगा 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 प्लस 9 प्लस 11 11 13 15 17 इस सब को जोने पें कितना होता है को जोने हमारा आता है 81 आप लोग जोनाग के देख सकते हैं 81 आता है तो इसका टिरीक तरफ चलते हैं इसको इतना लंबा जोने में थो काथ नहीं होता है थोरगती है है हमारा ट्रीक ट्रीक में कहा रहा है कि लगातार अंतकी वी शम्शंखियाओं का योगफल किया होता है तो कहा तक की है 17 तक की है तो आज की जगह पर क्या रखेंगे 17 प्लस 1 बाइ 2 का होल स्कुर। सतरों और एक कितना हो जाता है 18 बट्टा दू का होल स्क्वाइर इसको कैंसिल करेंगे तो 9 का होल स्क्वाइर बढ़ावर 81 देखी फ्रेंट्स कितनी असानी से चला आया इसी तरह से आपको अगर 23 तक काही निकालना है तो 23 पलस 1 बाइ 2 का होल स्क्वाइर कर लेना है लेकिन संख्यायों के लिए भी यह संख्या के लिए है इस कतना हो जाता है थे ही चाहें सिद्विकलक सकते हैं इस यह संख्यां यह जलदी अभी में बहुत ही गेंगे 3 की तरफ अगे भाब नमरीं के तरफ में क्या सा लेगिन फाइव मर क्या है लगातार न तक की प्राकिट Eldr का square जोरते हैं तो थोड़ा कठीन होता है जैसे मान लीजी एक का éskirm कितना हो सब कर सक ना हूगा उसके बाद सभी को गोरता होता है है ना होता है इस जालते हैं 그럼 55 लेकिन हम जालते हैं एंजब एंटार किप्राइट पाइब रख देते हैं कि जगपर 5 इंटू 5 प्लस एक बट्टा 2 एन है 5 को दो से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा 10 प्लस एक बट्टा 6 अब इसको गुना किजिए 5 गुना कितना हो जाएगा 5 एक 6 गुना 10 एक 11 अब बट्टा 6 अब देखिए फ्रेंड्स यहां 6 से 6 के लेस्टना करने का जरूरत नीहीं उत्ना स्कॉएर करने की जरूरत नहीं है और आप को मला आकषक्वाइड की संख्यां का यूजबकर निकाल सकते हैं प्रिंच से यह चैनल को लाग होगा थायो आपको अच्छा लागा हो तो चार इक्टे है वीडियो को लाइक कर तो अमार चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को पूरी तरह से एक दम अच्छे से सिखतेगा तभी तो इस तरह के ट्रिक को आप मिस्ट नहीं करिएगा अगर मिस्ट कर गए तो फिर इस तरह के ट्रिक पर मेलते कहां है तो फिर चलिए आज के लिए इतना ही रहने दे हैं तेंक्यों फिर चलते हैं बाइबाट केके मिलते हैं अगले वीडियो में